हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? चलिए शुरू करते हैं। आज की क्लास में क्या सिखाओगे सर? आज की क्लास में, ठीक है ना, Ledger की बात करेंगे कि Ledger कैसे बनाते हैं। बहुत सारे स्टूडेंट्स को दिक्कत आती है कि सर Ledger नहीं बनाने आते, ठीक है ना, जिसकी वजह से क्लास ट्वेल्थ में प्रॉब्लम आती है, आगे भी दिक्कतें आती हैं। Accounts में Ledger नहीं आया तो मतलब कुछ नहीं आया भाई समझ में, ठीक है ना। एक बात आपको ध्यान रखनी है, ठीक है ना, आपने पिछले वीडियो देख लिया होगा I hope, और आपको एंट्री आती होंगी, ये भी मैं मान के चलता हूं, क्योंकि अगर आपने नहीं देखा तो पहले पिछला वीडियो देख लो, ठीक है ना। एक वीडियो मैंने आपको बना के डाल रखा है जिसके अंदर मैंने आपको पूरा एंट्री कैसे बनाते हैं ये चीजें सिखा दी हैं, ट्रांजैक्शन से एंट्री कैसे बनाते हैं। एक्चुअली पूरी एक अकाउंटिंग साइकिल होती है, ठीक है ना, ट्रांजैक्शन से एंट्री बनाना और एंट्री से Ledger बनाना, ठीक है ना। तो आज मैं एंट्री से Ledger बनाना सिखा रहा हूं, तो चलिए दिखा देता हूं कि Ledger कैसे बनाते हैं। सबसे पहले मैंने यहां पर, ठीक है ना, ये देखिए, ये एंट्री पास करके मैंने रख रखी है। अब मान लेते हैं इनसे मुझे जो है Ledger बनाने हैं। Ledger का मतलब है कि अलग-अलग अकाउंट मुझे खोलने हैं। सबसे पहली जो ट्रांजैक्शन है, सॉरी एंट्री, पहली जो एंट्री है वो ले लेते हैं। ये एंट्री है, इसके अंदर आपको देखना क्या है कि कितने अकाउंट खोल रखे हैं। दो अकाउंट है, एक को डेबिट कर रखा है, एक को क्रेडिट। एक का नाम है कैश अकाउंट और एक का नाम है कैपिटल अकाउंट। तो सबको अलग-अलग पास कर दो, ठीक है ना। तो आप पहला अकाउंट कौन सा खोल लोगे, ठीक है ना, कैश अकाउंट। तो आप एक कैश अकाउंट करके अकाउंट खोल लो। क्या कर लोगे, कैश अकाउंट करके, ठीक है ना, आप एक अकाउंट खोल लोगे, राइट, यस सर, ठीक है ना। आपने पहले क्या किया, एक कैश अकाउंट करके अकाउंट खोल लिया। दूसरा अकाउंट आपको क्या खोलना है, कैपिटल अकाउंट। चलिए एक आपने खोल लिया है कैपिटल अकाउंट, एक आपने क्या खोल लिया है, कैपिटल अकाउंट, ठीक है ना। कैपिटल अकाउंट चार कॉलम बनाने हैं, ये लो चार कॉलम बन गए, ठीक है ना। नेक्स्ट अकाउंट, पहला तो हो गया सारे, सबके अकाउंट बनाने हैं ऐसे ही। फिर देखो नेक्स्ट रेंट और कैश, ठीक है ना। चलो तीसरा बना देते हैं रेंट अकाउंट, ठीक है ना। तो तीसरा क्या बनाएंगे, रेंट अकाउंट, ठीक है ना। ओके, रेंट अकाउंट बनाना है तो चलो मैंने रेंट अकाउंट भी बना दिया, ठीक है ना। अब चलते हैं आगे की तरफ, ठीक है ना। अब चलेंगे नेक्स्ट आगे की तरफ, ओके। अब यहां पे rent account debit to cash, यहां पे देखो एक बात मैं आपको क्लियर कर देता हूं, Ledger के अंदर कभी भी अगर आपको एंट्री से Ledger बनाने हैं तो आपको एक बात का ध्यान रखना है कि एक अकाउंट दो बार नहीं खोलना है। यहां पे भी कैश आ गया, यहां पे भी कैश आ गया, तो दो बार नहीं खोलना है। कैश ऑलरेडी खुल चुका है तो अब नहीं खोलेंगे हम लोग, क्लियर है। अब आ जाते हैं नेक्स्ट पे। नेक्स्ट का नाम क्या है, ठीक है ना, थर्ड एंट्री, एक तो कैश अकाउंट खोलना है तो ये तो ऑलरेडी खुल चुका है, ठीक है ना। एक होता है कमीशन रिसीव्ड, तो चलो कमीशन रिसीव्ड अकाउंट हम खोल लेते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। यहां पे लिख लेते हैं कमीशन, ठीक है ना, रिसीव्ड करके एक अकाउंट खोल लेते हैं, कमीशन रिसीव्ड अकाउंट। तो चलो कमीशन रिसीव्ड अकाउंट भी होगा, है ना, तो कमीशन रिसीव्ड अकाउंट होगा है। अब चलते हैं आगे की तरफ। आगे कहता है नेक्स्ट, नेक्स्ट आ जाता है purchase account debit to cash. Cash तो खोलना नहीं है तो परचेज अकाउंट खोल लेते हैं हम लोग। तो चलिए परचेज अकाउंट भी खोल लेते हैं। यहां पे हम एक अकाउंट खोल लेते हैं जिसका नाम है परचेज अकाउंट। परचेज अकाउंट आज के बाद दिक्कत नहीं रहेगी Ledger में, ठीक है ना। ये छोटा सा एग्जांपल आपको कितने भी Ledger बना लेना कोई दिक्कत नहीं है, सबके अंदर सेम रूल लगेंगे।
ये मैं लिखने वाला नहीं है, इसमें टाइम वेस्ट नहीं करते हम लोग। Particular amount, particular amount, particular amount पर ये आपको पता है, ये डेबिट साइड होती है, क्रेडिट। अब ये बच्चों वाली चीजें होगी ना, तो I hope ये सब चीजें हम हटा देते हैं, ठीक है ना। तो ये चीजें आपको लिखनी है ही, ऑब्वियस सी बात है। तो सबसे पहले अब शुरुआत कर देते हैं। सबसे पहला हम जो ट्रांजेक्शन दे रखी, सॉरी एंट्री दे रखी है, इसको Ledger में पोस्टिंग कैसे करनी है वो देखना है। तो कैसे करेंगे, एंट्री पढ़ो पहले सबसे ध्यान से। Cash account debit to cash, sorry to capital, ठीक है ना, cash account debit to capital. तो यहां पे दो अकाउंट में जाएगी ये एंट्री, ठीक है ना, एक तो कैश अकाउंट में जाएगी और एक कैपिटल अकाउंट में जाएगी। तो सबसे पहले भेजते हैं कैश अकाउंट में। कैश अकाउंट में अगर भेजना है तो ये रहा कैश अकाउंट, यहां पे बना रखा है। कैश अकाउंट में अगर भेजना है तो कैश अकाउंट में कभी भी इसको भूल जाओ, हटा दो इसको कैश का। कैश का अपोजिट देखो क्या है, टू कैपिटल। और टू किधर लिखते हैं, टू इधर लिखते हैं बेटा, अकाउंट बनाते टाइम बाई इधर लिखते हैं, तो इधर लिख दो टू, सीधा सीधा उसने हिंट दे ही रखा है कि टू कैपिटल लिख दो भाई, तो टू कैपिटल अकाउंट करके लिख दो इधर फाइव लाख, ठीक है ना। तो ये तो होगी पहली, तो कैश का तो होगा काम खत्म। अब आ जाओ दूसरी साइड, कैपिटल अकाउंट। अब कैपिटल अकाउंट में चले जाओ, ये रहा कैपिटल अकाउंट। कैपिटल अकाउंट के सामने देखो क्या लिख रखा है, टू। तो दो ही चीजें होती हैं, या तो टू होता है या बाई होता है। अगर इधर टू है तो इसका मतलब इसके सामने जरूर बाई होगा, है दिख नहीं रहा हमें लेकिन ये बाई है, ओके, ठीक है ना। तो यहां पर अगर टू है तो अब कैपिटल अकाउंट अगर हम बना रहे हैं तो इसको भूल जाओ, इसका अपोजिट क्या है, ये रहा, क्या लिख रखा है, बाई कैश। तो बाई कैश कैपिटल अकाउंट में बाई कैश करके आप लिख दो, ठीक है ना, बाई कैश, ठीक है ना, ये चला जाएगा बाई कैश अकाउंट करके, और अमाउंट कितना है वही फाइव लाख। तो पहला हो गया। दूसरे एक बार फिर से प्रैक्टिस कर लेते हैं इसको, इस वाली, इस वाली एंट्री में प्रैक्टिस करते हैं। क्या लिखा हुआ है, rent account and cash account. तो एक तो रेंट में जाएगा ये अकाउंट में, ठीक है ना, और एक जाएगा कैश अकाउंट में। तो सबसे पहले पकड़ लेते हैं रेंट अकाउंट को, ठीक है ना। तो रेंट अकाउंट में जब तुम एंट्री पास करोगे, इसको Ledger बनाओगे रेंट अकाउंट के अंदर, तो रेंट में रेंट तो आएगा नहीं, ठीक है ना। तो रेंट का अपोजिट देखो क्या है, टू कैश। तो टू लिखा ही हुआ है, खुद ही बोल रहा है टू साइड भेज दो रेंट अकाउंट में, तो ये रहा रेंट और इधर भेज दो टू साइड, तो rent account debit to cash, यहां पे आप लिख दोगे टू कैश अकाउंट। अमाउंट कितना था, अमाउंट दे रखा है टेन थाउजेंड, तो यहां पे लिख दो टेन थाउजेंड अमाउंट। क्लियर है। अब यहां पे रेंट तो होगा खत्म, इसमें तो भेज दिया, अब इसके अपोजिट आ जाओ कैश। अब कैश अकाउंट में भी भेजेंगे इसको। अब कैश अकाउंट में क्या लिखोगे, कैश में कैश तो लिखेंगे नहीं, पक्का कैश तो लिखेंगे नहीं, क्योंकि कैश में कैश नहीं आएगा, ठीक है ना, कभी भी किसी भी अकाउंट में उसी का नाम नहीं आता, तो कैश में कैश तो आएगा नहीं। कैश का अपोजिट देखो क्या है, कैश का अपोजिट है रेंट। अब यहां पे टू है तो इसका मतलब इसके सामने क्या है, बाय। इसका मतलब कैश अकाउंट में, ठीक है ना, हम रेंट लिखेंगे लेकिन बाई साइड में, बाई रेंट लिख के, है ना। तो कैश अकाउंट में यहां पे लिख देते हैं, ठीक है ना, by rent, by rent account करके, और यहां पे लिख देंगे टेन थाउजेंड। चलो ये भी हो गया। चलो एक बार फिर से प्रैक्टिस कर लेते हैं, अब आप लोग बताना, ठीक है। तो यहां पे दो अकाउंट खोलने हैं, कौन कौन से, कैश अकाउंट, ठीक है ना, और दूसरा कमीशन रिसीव्ड। पहले बात करते हैं कैश की। कैश अकाउंट के अंदर इसका अपोजिट क्या है, टू कमीशन, तो टू साइड चला जाएगा, cash account debit to commission, वहां पे लिख रखा है ना टू कमीशन, तो टू में भेज दो ना, दिक्कत क्या है, ठीक है ना। कितने रुपए हैं, दो हजार है सर, तो दो हजार लिख दिए। अब यहां पे इसका अपोजिट, जब आप कमीशन, दूसरा अकाउंट कौन सा है, कमीशन रिसीव्ड, तो कमीशन रिसीव्ड में जब भेजोगे तो इसका अपोजिट क्या है, कैश, इसके सामने क्या है, बाई, तो कमीशन रिसीव्ड में बाय कैश लिख दो, कमीशन रिसीव्ड में यहाँ पे बाय कैश लिख दो, ठीक है ना। कितने रुपए, ठीक है ना, 2000 है तो 2000 भेज दिए। एक बार फिर से देख लेते हैं एकदम प्रॉपर तरीके से, देखो कितनी बार प्रैक्टिस हो गया, ठीक है ना। सेम चीजें प्रैक्टिस करनी है। दो अकाउंट खोल रहे हैं आपको, एक तो परचेज अकाउंट और एक कैश अकाउंट। पहले भेजते हैं परचेज अकाउंट में, कहां है परचेज अकाउंट, ये रहा। ये कहता है परचेज अकाउंट में परचेज का नाम तो आएगा नहीं, इसका अपोजिट क्या है, टू कैश, तो टू कैश लिख दो, टू इधर आता है, ठीक है ना। तो टू कैश लिख दिया हमने, टू कैश अकाउंट कितना है, 5000, तो यहां पे लिख दिया मैंने 5000। अब देखो दूसरा क्या है इसका, ठीक है ना, दूसरे कौन से अकाउंट में जाएगा, कैश में। कैश के सामने क्या लिखा, टू, ठीक है ना, तो इसका मतलब इसके सामने क्या है, बाय, ठीक है ना, ओके। तो कैश अकाउंट में ये लिखेंगे हम और बाय साइड में लिखेंगे क्योंकि इसके सामने बाय है, खुद ही बोल रहा है बाय साइड भेज दो, तो कैश अकाउंट में बाय साइड भेज दो, क्या लिख के, ठीक है ना, बाय परचेज, अमाउंट कितना, 5000, दैट्स ऑल, खत्म। तो ये था आपका, ठीक है ना, कि भाई आप पहले ट्रांजैक्शन से एंट्री बना लो, एंट्री बना के उन सबके अलग-अलग अकाउंट खोल लो, लेकिन कभी भी, ठीक है ना, दो अकाउंट नहीं खोलने हैं, ठीक है ना। ऐसा नहीं कि जैसे कैश इसमें 3-4 बार आ रखा है तो एक ही अकाउंट खोला आपने देखा मेरे को, है ना, ठीक है ना। तो ये बातें आपको ध्यान रखनी है। I hope एकदम क्लियर होगा, इसको लिख लो एक दो बार, इसी को प्रैक्टिस कर लो यार, ठीक है ना, छोड़ो बाकी चीजें, ठीक है ना, फिर बड़ी से बड़ी चीज आप कर लोगे, कोई दिक्कत नहीं है। बेसिक यही रहेगा, इस बेस यही है, यही Ledger है, इसके अलावा होता ही नहीं है कुछ, क्या होएगा बताओ, ठीक है ना। तो चलो इसको लिख लो, ठीक है ना, और अगर चैनल को Subscribe नहीं किया है तो जरूर Subscribe कर लो, ठीक है। और बहुत गर्मी हो रखी है, ठीक है, और आप लोगों के लिए वीडियो बनाए जा रहे हैं, ठीक है, डेफिनेटली आगे भी मेहनत चलती रहेगी, लेकिन अपने टीचर को एक मोटिवेशन अगर आपको देना है तो ज़रूर चैनल को Subscribe करें और अपने फ्रेंड सर्कल में ये वीडियो ज़रूर भेजें, शेयर करें, अगर उनको भी बेनिफिट मिलता है इन सब चीज़ों का, डेफिनेटली क्लियर है। तो चलिए वीडियो को लाइक भी कर देना है बेटा, और कमेंट बॉक्स में मुझे बता देना है कि कैसा फील कर रहे हो, कैसा लग रहा है सर, ठीक है ना, अच्छा लगा सर, बहुत कॉन्फिडेंस आ रहा है, ठीक है। चलिए आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट में, ठीक है ना, चलिए बाय।